इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते ह हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जम्मिदारी नहीं होगी गेस्ट्रोसोफेगल reflux disease यानि की GERD एक पुरानी यानि की दीर कालेक स्थिती है जिसमें पेट में acid का अधिक उत्पादन होता है ड्रैबी decapsule एसार आपके पेट में बनने वाले इस बारे में सोचे कि कौन से खाद्य पदार्थ नाराज की पैदा करते हैं और उनसे बचने की कोशिश करें छोटे अधिक बार भोजन करें यदि आप अधिक वजन वाले हैं तो वजन कम करने का प्रयास करें और आराम करने के तरीके खोजने का प्रयास करें। सोने के 3-4 घंटे के अंदर कुछ न खाएं। इस दवा को अपने चिकितसक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें। इसे पूरा निगल लें। इसे चबाएं, कुछलें या तोड़ें नहीं। ड्रेवी डी कैपसूल सीनियर को खाली पेट लेना है। रभी डी कैपसूल सीनियर दो दवाओं का एक मिश्रन है डॉमपरिडोन और रॉबिप्रागोल। डॉमपरिडोन एक प्रोकाइनेटिक है जो पेट और आतों की गती को बढ़ाने के लिए उपरी पाचन तंत्र पर का पेट के माधिम से अधिक आसानी से आगे बढ़ता है। ट्रेविप्रागोल एक प्रोटोन पंप अवरोधक यानि की पीपी आई है जो पेट में एसिट की मात्रा को कम करके काम करता है जो एसिट से संबंधित अपच और नाराजगी से राहत दिलाने में मदद करता है। व आनिवाद!